Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आपके लैपटॉप एंड पीसी में अगर आपको डेट एंड टाइम से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे बीस बज के तेईस मिनट हुआ है, डेट भी आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे शो हो रही है। ओके, बट अगर आपको डेट एंड टाइम शो ही नहीं होता या फिर गलत शो होता है तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, देन आपको सेटिंग्स पे जाना होगा। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन शो करता है टाइम एंड लैंग्वेजेस का, सॉरी टाइम एंड लैंग्वेज का। आप इस पर क्लिक करिए। फिर यहाँ पे आपको डेट एंड टाइम आ गया, हम इस पर क्लिक करेंगे और आपको सिंपल क्या करना है कि सेट टाइम जोन ऑटोमेटिकली आप इसको ऑन कर दीजिए। सेट टाइम ऑटोमेटिकली आप इसको ऑन कर लीजिए। टाइम जोन को भी आपको ऑटोमेटिक रहने देना है और टाइम ऑटोमेटिक आप इसको कर लीजिए। So time and date in the system tray आप इसको भी ऑन कर लीजिए। ओके, आपको यह मेथड का यूज़ करना है, देन आपका जो प्रॉब्लम रहेगा वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। या फिर अगर आपका यहाँ से प्रॉब्लम नहीं, कहीं और से प्रॉब्लम है तो आप सिस्टम पे क्लिक करिए। देन यहाँ पे आने के बाद आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है, अदर ट्रबल शूटर्स पे क्लिक करिए। यहाँ से आपको ढूंढ लेना है प्रोग्राम कॉम्पिटिबिलिटी ट्रबल शूटर, हम इसको रन पे क्लिक करेंगे। अगर प्रोग्राम में, में कुछ प्रॉब्लम होगी तो यहाँ पे आपको शो करेगा और आप यहाँ से डायरेक्टली उसे फिक्स कर सकते हैं। सेकंड, आप रिकमेंडेड ट्रबल शूटर हिस्ट्री पे जाएंगे तो यहाँ पे भी अगर डेट एंड टाइम से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम होगा तो आपको यहाँ पे शो करेगा और यहाँ से आप फिक्स कर सकते हैं। ओके, बट यहाँ से मैक्सिमम चांस है कि आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप टाइम एंड लैंग्वेज पे जाएंगे तो यहीं से आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे और आप एक बार अपने पीसी को रिस्टार्ट कर लीजिएगा। ओके, यह मेथड का यूज़ करिए, देन डेफिनेटली आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.